आज हम बात करेंगे बच्चों में जंगफूड की आदत की बच्चे अक्तर जंगफूड या फास्ट फूड की डिमान करते हैं लेकिन बार-बार उनकी एमांग पूरी करने से उनने उनकी आदत पढ़ जाती है जंगफूड के नुकसान बहुत भारी पढ़ सकते हैं इसलिए जंगफूड से बच्चों को दूर रखें या घर में बड़ों की जिम्मेदारी है आएए बताते हैं ये जंगफूड हो सकता है आपके बच्चों के लिए खत्रा पहला कोल रिंग बच्चों के अधिक कोल रिंग पीने के दुश्पेर नाम क्या है अमोमन सभी प्रकार की कोल रिंग बच्चों के स्वास पर बुरा सर डालती है इसे बनाने में इस्तमाल किये गए सोडा से टाइप 2 डाइबिटीज हो सकता है है जो की बच्चों के लिए हानीकारक होता है दुसरा प्रोसेस फूट में नाइटर्ड अधिक मातरा में होता है अधिक निवाग और फ्रेंच राइस तेल्यू किया ओईली खान पान कम करना चाहिए इसमेना केवल वसा बल्कि कैलरी भी खूब होती है शोद के अनुसा खलाबोना खाने से सब्जियां खाने की इच्छा खम हो जाती है आता हम सभी फ्रेंग्स ट्राइज बर्गोर्ड चौमिन खाने से परहेज करें चौथा मीठा नाज मीठा नाज कार्बोहाइडरेट से भरपूर होता है इसमें खाने बचाने के लिए जरूरी फाइबर की मातरा कम होती है बच्चों के खाने में इस तरह जंक फूड नाशामिल करें जिस डाल में 10 ग्राम से कम शक्करों उसे चुनना बहतर उपाय है पाच फलों से बने बजारू फूट स्नैक बच्चों के लिए अच्छे नहीं होते जंक फूड के दुश्पर नाज जहिलने पड़े इसलिए क्या खाना है क्या नहीं इस पर विचार करना बहुत जरूरी है चौकलेट सबी बच्चे चौकलेट के प्रतियाकर्शित रहते हैं यह उनकी पसंदीदा खान पीन खान पान की चीजों में से एक है लेकिन ज्यादा चौकलेट से दातों में सब्सक्राण कीरे लगने का खत्रा रहता है इसके साथ ही रक्त में शूगर भी बढ़ती है इसलिए अपने बच्चों को चौकलेट कम खाने की सीख दें साथवाद ची कीज का प्रेवक्सी मित मात्रा में होना चाहिए इससे चरीन में पॉस्टिक तत्रों की कमी हो सकती है या किसी जंक फूट से कम नहीं है इसमें कैल्चिमार प्रोटीन होता है जो की चार से आठ साल के बच्चों को अधिक्तम धाई कप मिल्क प्रोडेक्स लेने चाहिए शह एक वर्ष से कम उमर के बच्चों के लिए शहद भी जंक फूट की तरह है शहद में बिजाडू होते हैं जिसके कारण गला सूख नाउड़िटी होना या सास लेने में तकलीव जैती परेशानी हो सकती है